सोल दुफतो सौगते आपका अमारी यूटूब चनल पर और आज के इस ओड़े में हम बात करने वाले Google Search Console अकाउंट के बारे में Google Search Console क्या होता है किस तरे किसे आपको यूज करना है इसमें जितने भी प्रॉब्लम आते हैं उन्हें आपको केसे सौल करना है इसके बारे में detail में जांकारी हम इस ओड़े में देखेंगे तो जैसे के स्क्रिम पर देशा तो बिल्कुल न्यूव वेबसाइट का मेंने एक Google Search Console अकाउंट ओपन करके आपके पास दिखाया है तो उसके लिए आपको आना है ब्लॉगर टेश्बूर्ट पर और उसके बाद यासी सेटिंग ऑप्शन मिल जाता है सेटिंग इस पर आपको क्लिक करना है तोड़ा साबको नीचा आने और नीचा आने के बाद आपको आप गूगल सर्च कॉंसल का ओप्शन आपका पास दि यह स्ट्रेज पर गूगल सर्च कॉंसला जातै जाता पूस्त्रेक्स पर दी चलिक करना है और उसके बाद इसे तरीके से से इंटरफेस आपके पास बना हो कर कर ले जैसे के मैंने यह से कपी कर लिया और उसके बाद मैं यहांपर आउंगा इस में सबसे पहले कट करता हूं और उसके बाद मैं यहां पर हैंगा यहांपर पेस्ट करनी के बाद इस टरीक एसा को यर्स दिखेगा यह जो स्लेश यह आगे की दंडी है इसे हटा देना है बागी के रहने देना है और उसके बाद आपका ब्लोग यह से वेरिपाइब हो जाएगा और उसके बाद यह से देशतों ओनर्शिप अप्टी वेरिपाइब यह पर लिखा आजेगा एक क्यों एसा आया है मैं आपको बत देता अगर आपका ब्लोगर अकाउंट का इमेल और आपका Google सुर्च कोंसल का अकाउंट का इमेल सेम है तो इस तरिके साब के टारीप पर आपकी प्रहेटी वेरिपाइब हो जाएगे और ऊटू प्रोपर्टी को आप्षिन आप इस पक्लिक कोले इस पक्लिक करने के बाद इस त आपको कुछ option देखने के लिए मिल जाते हैं, तो अभी बात करते हैं कि Google Search Console Account की जरुवत क्यों बढ़ती है, इसे आपको क्यों यूज करना चाहिए, और इसके सिवाए आपको AdSense का approval भी नहीं मिलता पेली बात, तो इसे जब तक आप व्लॉग या पर इस तरीके से submit नहीं कर पर search करते हो, ठीक है, और उसके बाद आपकी website या पर show हो जाती है, आपका blog show हो जाता है, जैसे कि मैं इस website को open करता हूँ, जैसे कि मैंने search किया और उसके बाद ये website मेरे पास open हो कर आ जाएगी, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से जितने भी Google पर results show होते है, जैसे कि इस गूगल पर डाग देता है, तो उसके बाद कोई भी इस तरीके से search करने के बाद, आपकी भी post या पर show हो जागी, आपकी URL या पर आ जाएगी, और जैसे आपकी post पर कोई भी click करेगा, तो उसके बाद डाइक लिए, आपकी post ओपन होकर आ जागी, जैसे आपकी post ओपन होग तो automatically आपके post पर views आएंगे, views आएंगे, तो AdSense के add भी लगाए होंगे, तो AdSense के add भी show होंगे, और जैसे ही AdSense के add भी show होंगे, तो आपकी income भी चालू हो जाएगी, तो इस तरीके से simple बाद है कि आपके जो भी post है, जितने भी आपने post create कर करके, उन पर Google की तरप से views आन मैं आपको बता दिता हूँ, आप एक ही तरीके से directly आपके जितने भी post होंगे, जैसे के मैं अभी अपना blog open करका या से post पर जाता हूँ, तो इतने सारे post आपको देखने के लिए मिल जाएगे, तो इतने सारे post है, तो manually आपको एक एक index करने की जरूत नहीं है, जब भी आप जाएगी, तो जैसे के आप एसे देशे तो यहासे इस पर क्लिक करना है, और उसके बाद इस तरीके से जैसे के screen पर देशे तो अभी आपके पास यहाँ पर दिखाई दे रहा है, URL is not on Google, इस तरीके से problem दिखाई देखा, क्यूंकि अभी नया नया गूगल अकाउंट आपन अभी मैं आपको यह भी बताऊंगा कि इस तरीके से आपको करने के लिए दूसरा क्या option है, यानि कि automatically आपकी URL के से submit होगी, उसके लिए आपको site map क्रेट करना पड़ता है, तो ओ भी मैं आपको इस रूड़ में बताने वाल हो, site map का होता है, और site map को के से आपको use करना है, जैसे कि यहां पर देख से तो एक या दो मिनिट लग सकते है, तो यहांसे index हो चुके है, यहांसे मैं इस पर क्लिक करूंगा, और उसके बाद यहांसे देख से तो indexing request submit हो चुके है, successfully, और उसके बाद test live URL का option है, हम इस पर क्लिक करेंगे, अभी इस पर क्लिक करेंगे, तो ह हम यहांसे देख पाएंगे कि हमारी URL गूगल पर आई है या नई, इसका बारे में आपको पता चल जाएगा, तो यहां पर देख से तो एक मिनिट के अंदर हमारी URL यहांसे गूगल में शो होना चालो हो चुका, यहांसे देख से तो कुछ भी प्रॉब्लम होतो है, यहां इस तरीके से ग्रिन टिक नहीं है, तो इस तरीके से आप अपनी पोस्ट के URL आने की पोस्ट आप अपनी Google में डाल सकते हो, Google Search Console में सब्मिट कर सकते हो, जिससे की कोई भी सर्च करेगा, तो हमारी URL ऐसे Google में सर्च में आ जाया और हमारी पोस्ट पर यूज आना शुरू हो इस तरीका है, जिससे टाइम तो लगता है, यासे एक या दो दिन लग सकते हैं नहीं तो यासे 24 आउस भी लग सकते हैं, जिससे टाइम तो कुछ भी मैटर नहीं करता है, लेकिन आपके Google के जितने भी URL आटोमेटिकली सब्मिट हो जाते हैं, कुछ भी प्रोब्लम आ जाते तो या पर शो हो जाता है, तो चले बात कर लेते हैं कि किस तरीकी से आप सारे के सारे URL आपके आटोमेटिकली Google में इसके बाएंगे, इसके बार में, तो बहुत ही सिंपल तरीका है ओभी, तो ओभी मैं आपको बता देता हूँ, यासे साइट मेट करना पड़ेगा, जिससे क्या होता है कि आपके जितने भी पोस्ट होंगे, अपसे लेकर अगयान कि आपके जिसे कि आपके ब्लोग पर अभी साथा पोस्ट होंगे ने, तो जादा भी होंगे, कम भी होंगे, ठीके, सारे के सारे पोस्ट आटोमेटिकली इंडेस हो जाएं, और साथी अपसे लेकर आ आपको आपको और उसके बाद यह पर आना है और यह वाली यूरिल आपको यह पर डाल देना है और उसके बाद श्टार्ट को ऑप्छन है आप इसपर क्लिक करेंगे जैसे सटार्ट करेंगे तो आपके पोस्ट यायाए कि आपके just nom p ये जितने इतने भी पोस्ट होनगे automatically scan करना शुरूब हो जागा झाले कि देशातो बाइब का और आपको देखने के लिए रही है और उसके बाद या पर complete हो चुग है जिसके के स्क्रेम पर देशातों अभी कंप्लिट हो चुका है अभी आपको पुछ भी करने की जुरत नहीं यह आप टाइक लिए आप क्लोज कर सकतो है अभी आपका काम पूछ चुका है अभी आप क्या को गईगे आप जाओगे गूगल सच कोंसल अकाउंट पर उसके बाद यह अब की दिख जागी यह से आगे आपको क्या टाइप करने अच्छे से देख लेना आपको लिखना है साइट मैप डौट एक से मिल एक से मिल इस तरह के सापको लिख दे रहें और उसके बाद यहांप सब्सक्री नहीं पर इसकतोल ब्रेत सब्सक्री और चैसे हैं पोश्ट कितने हैं जैसे कि स्क्रीम पर दिस एक साथ पोस्ट ये प्सक्रण कि उसके साथी अपर दिखा ही दे रहेंगे और उसका बाद साइट के अपर प्लिकटते हैं जिसे कि मैंने आपको बता है था साइट मे इस तरह किसे इतरी किसे ऑपको टाइब करना है और इस के बाद जितनी यहां लोगे ऑटमेटीक लिए ऊते होते रहें तो इस तरह के से साइट मैं काम होता है कि आपको One Click में आपके सारे के साघने POSTP की URL Google में शुरू हो जाए Automatically Submit होते रहे तो इसी के वजह से आपको Sight चाहरे out अब यहां से कर सकते हैं जिसे कि यह पर देशो तो जो भी आपने पोस्ट लिख है जिसे कि यह न्यूव पोस्ट है तो मैं इसके URL कौपी करूंगा कौपी लिंक एड़े और उसके बाद साइट में पराऊंगा और स्वरी गूगल सचकोंस पराऊंगा और उसके बाद यह से देशो तो URL का उप्शन मिल जाता है इस पर को क्लिक करना है यह पर उपर आपको URL डाल देनी है और उसके बाद यह से देशो तो आपको इंटरफ्रे किसे नहीं आता है और उसके बाद इस तरह की से आजाँ जीके स्क्रिन पर देशा तो URL इस नोट ऑन गूगल इस तरह की से एरल आ जाता है तो तब आपको क्या करना है request इंटेसिंग को उप्शन है इस पर क्लिक करने के बाद आपको टेस्ट लाईयरल का उप्शन मिल जाता है इस तरीकेसे भी होते हैं और आप सब्सक्कावरा करना है तो इससे की बूट जिसके गूलन में आके पोस्ट चोओंगे और उसके बाद आपके सासरा नही को तो आपको पीर से याना है आपका ब्लोग का URL असे या पर पश्चेится करना है और उसके बाद से स्टार्ट की करना है और उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर आना है Google search social account पर और उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से टाइप करना है site map ठीक है अच्छे से spelling देख लेना site map dot x ml इस तरीके साब को type करना है जैसे के screen पर देख सकते हूं और उसके बाद आपको यहाँ submit option है submit आप इस पर प्लिक करें उसके बाद आपका भी site में आप यहाँ से submit हो जाएगा तो इस तरीके से simple process है और उसके बाद यहाँ से पोसाले बंदों के यह भी question आ जाते हैं कि हमारी URL यहाँ से अपने जो भी ब्लोग है उसको यहाँ पर इस तरीके से Google search console account पर submit कर सकते हो अकॉंट यह से connect कर सकते हो अभी आप जब भी यहाँ पर जाओगे जैसे के blogger पर जाकर यासे setting option है आप इस पर क्लिक करगे और उसके बाद यहाँ पर जाओगे Google search console का account इस पर जाओगे तो automatically आपका directly यहाँ पर Google search console का account यहाँ से open ओकर आ जागा जैसे के screen पर देख सकते हो अभी new account है तो यहाँ पर पूरी तरके से काली है जब आप यहाँ से तोड़ा सा काम कोरेगे और उसके बाद अच्छे से URL यहाँ से इंटेस हो जाएंगे तो उस इस तरह के से click आना शुरूब हो जाता है तोड़े तोड़े और उसके बाद आपकी ब्लॉइज आना शुरूब हो जाते है तो इस तरह के से आपको काम करना है blog को अपने Google search console को अकांट को इस तरह के सा आपको इंप्शन का है तो उस पर मैं उस पर भी मैंने उच्टियो ब इस इंट्रेस्टिक में तुड़ में तर्थ के लिए जीन जेवारा